Friends, welcome back my YouTube channel. आज मैं आप सभी को बहुत ही प्यारा सा एक कलर के ऊन में डिज़ाइन बताने वाली हूँ। बना करके मैंने सैंपल के लिए थोड़े से रख लिए हैं, जैसा कि आप देख पा रही हैं ये डिज़ाइन है, ऐसा ही ये बनेगा। और आप इसे मैं आपको शुरू से बना करके बताऊंगी कि कैसे आप इस डिज़ाइन को बना सकती हैं। तो पीछे तरफ से इस तरीके से नज़र आएगा, बिल्कुल भी उलझन नहीं है, और सामने कुछ इस तरीके से नज़र आने वाला है। तो आप इस डिज़ाइन को जेंट्स के स्वेटर में अप्लाई कर सकती हैं, गर्ल्स के स्वेटर में बना सकती हैं, टोपी वगैरह भी बना सकती हैं। तो ये जो पैटर्न है ये नौ फंदे का पैटर्न है, नौ नौ फंदे का ये जो डिज़ाइन बनेगा ये नौ नौ फंदों में बनेगा। तो चलिए बनाते हैं इस डिज़ाइन को। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने कुछ फंदे निकाल लिए हैं और मैं आपको बना करके स्टार्टिंग से बताऊंगी कि कैसे बनेगा। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा। तो इस तरीके से स्टार्टिंग में क्या करना है हमें, फोर फंदे इस तरीके से four one two three four five nine फंदे, जैसे मैंने बताया ना नाइन नाइन फंदों का ये पैटर्न है, तो नाइन फंदे हमें उल्टे बीन लेने हैं। इस तरीके से देखिए, एक को छोड़ करके फिर यहाँ पे नौ फंदे नाइन फंदे उल्टे बीनेंगे, फिर उनको पीछे करके और फोर फंदे हमें सीधे बीन लेने हैं, one two three and four. Four फंदे सीधे बीन लेने के बाद अब हमें देखिए क्या करना है, ये वन फंदे में के दोनों साइड में हमें फंदे बढ़ा लेने हैं इस तरीके से। तो ये उनको लपेटेंगे और फिर सीधा बीनेंगे तो फंदे बढ़ेंगे, और फिर एक बार और उनको लपेट के और फोर फंदे जो हैं सीधे बीन लेने हैं। देखिए फिर ये लास्ट के हैं, इसे भी मैं बीन लूँगी। तो इसी के मल्टीपल में आप फंदे जो है बनाते जाइएगा। इसके आगे जो है फिर ए नाइन फंदे जो है इस तरीके से उल्टे फंदे बनाते जाइएगा, जैसा कि मैंने यहाँ पे आपको दिखाया है बना करके। तो सेम आपको इसी तरीके से रिपीट करते जाना है। अब बैक साइड से क्या करना है, पूरे सिलाई जो है हमें उल्टे उल्टे बीन करके कंप्लीट कर लेनी है। देखिए इस तरीके से मैं पूरी सिलाई बैक साइड से उल्टे बीनने हैं, और ये जाली वाले फंदे हैं, इसे भी हमें उल्टा ही बीन करके पूरा कर लेना है। देखिए इस तरीके से हमें पूरा कर लेना है। फ्रेंड्स कोई दिक्कत आए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछ लीजिएगा, मैं आपकी हेल्प करूंगी। तो देखिए इस तरीके से हमें कंप्लीट कर लेना है। आ जाना है राइट साइड में।
अब हम आ जाएंगे वापस से थर्ड सिलाई में। तो थर्ड सिलाई में हमें क्या करना है, इसी को हमें रिपीट करना है। जैसे कि एक फंदा एक्स्ट्रा है तो इसे हमें स्किप कर लेना है, फिर नौ फंदे जो है उसे उल्टा बीन लेना है। देखिए इस तरीके से तीन चार पाँच छः सात आठ और ये नौ, नौ फंदे उल्टे बीनेंगे, उनको पीछे करेंगे। अब यहाँ पे क्या करना है, देखिए फोर फंदे जैसे बीने थे, वन टू, अब टू फंदे हमें बीनना है और ये टू फंदों को हमें वन फंदा बना लेना है। देखिए इस तरीके से।
तो यहाँ पे वापस से हमें एक फंदा और बढ़ा लेना है और एक, दो, तीन तीन फंदा हो गया। अब इधर से भी हमें सेम बना लेना है इस तरीके से। देखिए उनको ऐसे लपेटना है और दो फंदों का एक फंदा बना लेना है। फिर दो फंदे सीधे बिन लेंगे और ये एक्स्ट्रा के फंदे हैं तो इसे भी बिन लेंगे। तो ये हो गया हमारा तीसरी सिलाई राइट साइड से। इसी तरीके से कंटिन्यू करते जाइएगा। अब जो हम आ जाएंगे वापस से बैक साइड, तो बैक साइड में हमें सबसे सभी फंदे जो हैं उल्टे उल्टे बिन करके कंप्लीट कर लेने हैं। देखिए इस तरीके से सभी फंदे उल्टे ही बिनाएंगे। पीछे तरफ से सभी फंदे उल्टे बिन करके हमें कंप्लीट कर लेना है। वापस से आ जाएंगे हम राइट साइड में। तो ये हो जाएगी हमारी पांचवी सिलाई। उसके लिए हमें क्या करना है, यहाँ पे वापस से उल्टे ही बीनना है। जैसे कि पहले फंदे उतारेंगे और नौ फंदे उल्टे बीनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। नौ फंदे उल्टे बीनेंगे, उनको पीछे लेके जाएंगे। अब यहाँ पे एक फंदा सीधा बीनेंगे और यहाँ पे दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे। देखिए कुछ इस तरीके से। और फिर यहाँ पे जाली दे के एक फंदा बढ़ा लेना है, क्योंकि हम यहाँ पे फंदा घ-, बढ़-, घटा रहे हैं तो इधर बढ़ाना भी ज़रूरी है। तो इस तरीके से फंदे बढ़ाते हुए और बीच के जब जितने भी फंदे हैं उसे सीधे बीनेंगे। इधर भी हमें जाली दे के पहले फंदे बढ़-, बढ़ा लेने हैं, फिर यहाँ पे इस तरीके से घटाना है। देखिए फ्रेंड्स ये हो गया कुछ इस तरीके से। अब जो है बैक साइड से हमें सभी फंदे वापस से उल्टे बीन करके कंप्लीट कर लेने हैं। इस तरीके से सभी फंदे उल्टे बीन लेंगे। अब हमें क्या करना है नेक्स्ट, देखिए जो तीन लाइन यहाँ पे बन चुका है ये पैटर्न का उल्टा फंदा, तो अब हमें इसे सीधा ही बीनना है। ये हो गया सीधा फंदा। नौ फंदे सीधे बीनेंगे।
जो उल्टा बीनते आ रहे थे वो राइट साइड से, उसे अब हमें सीधा बीन लेना है। अब इसे भी हमें क्या करना है, दो फंदों का एक फंदा बना लेना है। अब यहाँ पे फंदा हमें बढ़ाना नहीं है, दो फंदों का एक फंदा बनाए तो एक फंदा हो गया। अब देखिए यहाँ पे दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और इसे भी हमें इस तरीके से घुमा के सीधा करके फिर हमें एक बना लेना है। तो ये हो गया नौ फंदे और ये एक्स्ट्रा के फंदे हैं तो इसे भी हमें बीन लेंगे। तो हमारे पास वापस से यहाँ पे नौ फंदे आ गए हैं जो इसने भी हमने फंदे घटाए हैं। अब फिर हमें पीछे से इसी तरीके से सभी फंदे उल्टे बीन करके कंप्लीट कर लेने हैं। देखिए इस तरीके से सभी फंदे उल्टे हो गए। अब हमें क्या करना है, ध्यान से देखिए, ये हो गया कंप्लीट। अब जो यहाँ पे राइट वाले फंदे हैं जो रॉन्ग बना रहे थे, उल्टे फंदे जो बना रहे थे, अब यहाँ पे सीधे फंदे बना रहे हैं। तो इसमें हमें अब इस पैटर्न को रिपीट करना है और इस वाले पैटर्न को हमें यहाँ पे बना लेना है। देखिए जैसा मैंने यहाँ पे सैंपल में बना करके भी आपको मैं बताते जाती हूँ। ये उल्टे वाले फंदे हैं तो फिर सीधे वाले हैं। तो अब हमें क्या करना है, यहाँ पे सीधे बनाने हैं और यहाँ पे उल्टे बनाने हैं। एक बार देख लीजिए कैसे करना है। अब हमें यहाँ पे फोर फंदे सीधे बीनने हैं, one two three and four. Four फंदे सीधे बीनेंगे और इस वाले फंदे के दोनों साइड में हमें जाली बना लेना है। देखिए इस तरीके से जाली बना लेंगे और फिर फोर फंदे बीन लेंगे। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, उनको अपनी ओर लाना है और यहाँ पे नाइन फंदे उल्टे बीनने हैं। One two three four five six seven eight and nine. Nine हो गए और ये एक्स्ट्रा के एक फंदे बचे हुए देखिए कुछ इस तरीके से नजर आ रहा है। अब जो है पीछे तरफ से सभी फंदे उल्टे उल्टे बीन लेंगे इस तरीके से। देखिए सिर्फ उल्टा और सीधा ही बनाना है और बहुत ही प्यारा सा डिजाइन बन करके तैयार हो जाता है। आप इसे गर्ल्स के भी स्वेटर में बना सकती हैं और नहीं तो जेंट्स के स्वेटर में ये डिजाइन बहुत ही प्यारा लगने वाला है।
तो ये हो गया बैक साइड से कंप्लीट। देखिए फ्रेंड्स, तो इसे आपको बार बार अब इसी तरीके से रिपीट करते जाना है। जैसे यहाँ पे किए हैं उसी तरीके से यहाँ पे बनाते जाना है और उल्टे फंदे हमें यहाँ इस तरफ में बनाते जाना है। तो इसी तरीके से बनाएंगे तो बहुत ही प्यारा सा डिजाइन बन करके तैयार हो जाएगा। जैसा कि यहाँ पे मैंने आपको बना करके थोड़ा ज़्यादा मैंने बना करके रखे हुए हैं ताकि आपको मालूम पड़े कि आप कौन सा डिज़ाइन और कैसा बना रही हैं। तो उम्मीद करेंगे आप सभी को डिज़ाइन प्लस ये वीडियो पसंद आए होंगे। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video. Thank you.